नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आज के एक और वीडियो में। दोस्तों, आज के वीडियो में बात करने वाले हमारे घर में जो स्टेबलाइजर्स होते हैं, इन्वर्टर्स होते हैं, उसमें एक स्विच आता है जो कि बाईपास के नाम से होता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इस inverter में यहाँ पे ये तीन टाइप से होता है। या तो एक बटन होगा इस तरह से, ठीक है, या फिर mcb होगा, या फिर एक चेंजिंग टाइप का स्विच आता है वो होगा। तीन तरह का होता है। mcb में भी बाईपास होता है, स्विच से भी बाईपास होता है, और चेंजर टाइप का आता है उसमें भी बाईपास होता है। तीनों का मेनली एक ही फंक्शन है। तो इसका हम आज Explain करेंगे इसका क्या यूज़ है। दोस्तों, बेसिकली इसका दो यूज है। पहला यूज़ मैं बताता हूँ। आपके जो भी इस तरह के उपकरण होते हैं, सबसे पहले इसमें करंट आता है, उसके बाद आपके घर में करंट आता है। मतलब पहले इसमें करंट आता है और इससे होके करंट आपके घर में आता है, चाहे वो Stabilizer हो या फिर आपका inverter हो। ऐसे में क्या होता है कि कभी-कभी मान लीजिए आपका ये Stabilizer या फिर inverter ख़राब हो जाए तो आपका पूरा घर का करंट बंद हो जाता है, मतलब सप्लाई बंद हो जाता है, जिससे हमें परेशानियों का सामना करना पड़ता है। रात को हो गया तो अंधेरे में रहो, गर्मी में रहो। इससे क्या होता था, कस्टमर लोगों को काफ़ी परेशानियां होती थी। तो दोस्तों, कंपनी ने एक दिमाग लगाया कि क्यों ना बाईपास दे दिया जाए। बाईपास से क्या होता है कि आपका inverter ख़राब हो जाए तो आप तत्काल इसको Bypass Switch में ऑन करके आप अपने घर के लोड को डायरेक्ट करंट से चला सकते हो। मतलब inverter या Stabilizer कोई यूज वहाँ पे नहीं रहेगा, जो भी करंट आएगा सप्लाई से डायरेक्ट आपको घर में मिल जाएगा। पहला यूज़ तो ये था। दूसरा एक और यूज़ है इसका। मान लो कि हमें कोई हैवी उपकरण चलाना हो, जैसे कि उदाहरण के लिए मैं मान लेता हूँ मुझे आयरन चलाना है जो कि हज़ार वाट का है और ये इस Stabilizer या फिर inverter की क्षमता से बाहर है। तो ऐसे कंडीशन में हम क्या करते हैं, इसको थोड़ी देर के लिए हम बाईपास को ऑन कर देते हैं Stabilizer या फिर inverter से, जिससे भी आपको करना हो या फिर दोनों से। और उसके बाद हम उस आयरन को यूज़ कर लेते हैं। उसके बाद वापस से इसको हम Normal मोड में या फिर मैनुअल जो भी हो आप सेलेक्ट सेलेक्ट कर सकते हो। इससे क्या होता है कि जैसे मान लो अचानक से करंट कट भी जाए तो inverter पे लोड नहीं आता है, डायरेक्ट अब करंट से ही वो चलने लगता है। जैसे कि मैं आपको उदाहरण के लिए बताता हूँ, मेरे पास Stabilizer था, मुझे वेल्डिंग करना था, वो Stabilizer से होकर करंट आ रहा था, मेरे पास कोई एक्स्ट्रा वायर वगैरह नहीं था। तो मैंने क्या किया, Stabilizer का mcb को बाईपास में डाला और मैंने वेल्डिंग का काम किया, वापस से फिर से उस Stabilizer को Normal मोड में सेट कर दिया। तो दोस्तों, मेरा कहने का ये मतलब है कि इसको हम दो तरह से यूज में ले सकते हैं। पहला तो ये ख़राब हो जाए तो उस कंडीशन में हम लोग तत्काल तो हम लोग मैकेनिक है ही नहीं, मैकेनिक तो आने में समय लगेगा या फिर रात को ऐसा हो सकता है हो जाए, तो ऐसे कंडीशन में आप खुद से इसको बाईपास करके यूज कर सकते हो। और दूसरा, यदि आपको हैवी यूज करना हो, आपके पास कोई एक्स्ट्रा वायरिंग वगैरह नहीं हो तो उसी वायरिंग पे करना हो तो इसको बाईपास में डाल लो, Stabilizer या फिर inverter जो भी हो उसको यूज़ कर लो। बेसिकली दो तरह से इसको हम यूज में ले सकते हैं। बहुत से लोगों के कमेंट आ रहा था दोस्तों, अभी भी कोई कमेंट हो नीचे जरूर कमेंट कीजिएगा और आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में।